आज का चैप्टर है the address, जो लिखा है marga_minco ने। ये कहानी एक लड़की की है जो वर्ल्ड वॉर टू के बाद अपनी माँ की बिलोंगिंग्स के लिए एक एड्रेस पर जाती है। जब वहाँ पहुँचती है तो चीज़ें तो उसको मिलती हैं, लेकिन पता नहीं क्यों कुछ वजहों से उन चीज़ों को छोड़ देती है जो उसकी डेड मदर को आ, से बिलोंग करती थी, और उसको लगा कि इन चीज़ों की वजह से उसकी माँ तो वापस आएगी नहीं, और वो डिसाइड करती है मूव ऑन का अपनी ओल्ड मेमोरीज के साथ। जो एड्रेस अब तक उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट था, वो जब विजिट करती है वहाँ पर तो उसके बाद में उस एड्रेस की वैल्यू ख़त्म हो जाती है, और कैसे चीज़ें बदलती हैं वो हम देखेंगे इस कहानी में। सबसे पहले शुरू करते हैं हम हमारे कैरेक्टर से। द डॉटर, जो एक नैरेटर है, हॉलैंड रिटर्न आती है उस एड्रेस पे जहां पर उसकी माँ ने प्रीसियस बिलोंगिंग्स रखी थी आफ्टर वर्ल्ड वॉर टू के हॉलैंड में, जब नॉर्मल हो जाते हैं दिन, क्योंकि एक्चुअली सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय हिटलर ने जब नाज ज्यूस पीपल पे जो कॉन्सेंट्रेशन कैंप में उनको भेजना शुरू किया, तो ऐसे समय पे नैरेटर और उसकी माँ को भी काफ़ी सारे हार्डशिप्स झेलनी पड़ी। लेकिन जब नॉर्मल होने के बाद डॉटर आती है तब वो चीज़ें कैसे बदल जाती हैं हम वो देखेंगे। सेकेंड कैरेक्टर है मिसेस एस। एस ये नैरेटर की माँ का नाम है। बहुत ही सिंपलटन लेडी है और ये एक लेडी पर ट्रस्ट करती है जो होती है मिसेस डॉर्लिंग, जिसके यहाँ पर वो सारी बिलोंगिंग्स रखते हैं। ये हमारा थर्ड कैरेक्टर है। ये बहुत ही कनिंग पर्सनालिटी है, मैनिपुलेटिंग और फ्रॉड नेचर की लेडी है। जब यहाँ पर डॉटर उसकी पहुँचती है, नैरेटर जो पहुँचती है, तो उसको की पहचानने से मना कर देती है कि वो मिसेस एस की डॉटर को जानती है या नहीं, और अपने घर में एंटर भी नहीं होने देती है। शुरू करते हैं हम हमारी कहानी। सबसे पहले एटीट्यूड मिसेस डॉर्लिंग का। ये कहानी एक्चुअली मेमोरीज के साथ जुड़ी हुई है, तो हम थोड़ा सा पास्ट और प्रेजेंट के साथ कंटिन्यू करेंगे। मैं कोशिश करूंगा आपको इजीली समझ में आए। नैरेटर एक घर का दरवाज़ा खटखटाती है। जब दरवाज़ा खुलता है तो बहुत ही थोड़ा सा दरवाज़ा खोल के मिसेस डॉर्लिंग पूछती है कि क्या वो इसे जानती है। नैरेटर रिप्लाई करती है कि वो मिसेस एस की डॉटर है, लेकिन मिसेस डॉर्लिंग जो है, जो घर की मालकिन है, उसे जानने से मना कर देती है। उसके चेहरे पे कोई साइन नहीं देती है, मतलब वो सिर्फ कि उसे पहचानती है या नहीं, वो उसको लगातार स्टेयर करती रहती है बिना कुछ कहे। नैरेटर सोचती है कि शायद उसने कोई गलत घर की घंटी बजा दी है, लेकिन जब नैरेटर की नज़र उसकी माँ के जो ग्रीन नेटेड स्वेटर है उस पर पड़ती है जिसको मिसेस डॉर्लिंग ने पहने हुए था, तो वो श्योर हो जाती है कि वो सही घर में है, सही एड्रेस पे पहुंची है।
वो कुछ कहती है लेकिन मिसेस डॉर्लिंग जो है एक्सक्यूज़ देते हुए कहती है कि वो अभी बात नहीं कर सकती, बाद में आना, और सेमलेसली दरवाज़ा बंद कर देती है। फिर क्या होता है, नैरेटर को ऐसा लग, वो थोड़ी देर वहाँ खड़ी होती तो उसको ऐसा लगता है कि मिसेस डॉर्लिंग के अलावा भी कोई उसे देख रहा है और शायद वो उससे पूछना चाहता हो कि भाई नैरेटर इस जगह पे क्यों आई है, उसको ऐसा फील होता है। फिर, फिर क्या होता है कि वो ना सुनने के बाद वापस स्टेशन की ओर वॉक करते हुए जाती है, साथ में अपनी माँ की मेमोरीज के बारे में सोचते हुए कि माँ ने कुछ साल पहले मिसेस डॉर्लिंग का एड्रेस बताया था। शायद उस समय जो वर्ल्ड वॉर का फर्स्ट हाफ था, और उसकी माँ ने बताया था कि किस तरह से मिसेस डॉर्लिंग एक परिचित हैं, और उन्होंने नैरेटर को यह भी बताया था कि जब भी हर बार जब वो आती हैं तो मिसेस डॉर्लिंग अपने साथ कुछ ना कुछ सामान लेके जाती हैं, और वो ये कहती थी कि तुम्हारी जो भी सभी गुड थिंग्स हैं वो बचा के रखेंगी, क्योंकि अगर नैरेटर की मदर को सब कुछ तो बचा नहीं सकती और अचानक कहीं उनको घर छोड़ना पड़ा तो क्या करेंगी। तो इसलिए जो नैरेटर की मदर है उनको डो-, मिसेस डॉर्लिंग का ये आइडिया पसंद आया और वो इस चीज़ के लिए कई बार ऑब्लाइज भी होती थी मिसेस डॉर्लिंग की तरफ, क्योंकि जब भी वो आती थी हर बार हैवी लगेज लेके जाती थी और ये एक बहुत मुश्किल टाइम था, वॉर टाइम में ये सब रिस्की था, फिर भी मिसेस डॉर्लिंग करती थी। इसके बाद आ, स्टेशन पहुंचते हैं जब नैरेटर, तो बिना कोई अटेंशन किए यानी रास्तों पे कहीं ध्यान दिए हुए वो जा रही थी। उसे वार वॉर के बाद में पहली बार जो है, जो फैमिलियर प्लेसेस जहाँ पे वो जा रही थी वॉक करके, अपनी पुरानी प्रीवियस टाइम की स्ट्रीट्स, हाउसेस, इन सब की मेमोरी को अपने साथ लिए, लेकिन अपसेट होने की वजह से वो नहीं चाहती थी इन सबको जाने पहचाने। जब वो ट्रेन में थी तो मिसेस डा-, मिसेस डॉर्लिंग के साथ हुई पहली मुलाकात उसे याद आती, जब उसकी माँ ने उसे बताया था मिसेस डॉर्लिंग के बारे में। उस समय वो, अ, मिसेस डॉर्लिंग ब्राउन कोट और शेपलेस हैट पहने हुई थी। तब नैरेटर ने माँ से पूछा था कि क्या वो दूर रहती हैं, अ, क्योंकि वो इतना हैवी सामान, हैवी केस लेके जा रही हैं। तो उसकी माँ ने कहा नहीं, और बताया कि जो मिसेस डॉर्लिंग है वो, अ, नंबर 46 मार्कोनी स्ट्रीट पे रहती थी, ये एड्रेस बताया था। ले-, और उसके बाद बिलोंगिंग्स को लेके बहुत ही नैरेटर नैरेटर जो थे, अ, जो एड्रेस दिया गया था वहाँ जाने के लिए उसने बहुत वेट किया। जब वॉर ख़त्म हुआ उसके भी काफ़ी समय के बाद, अ, क्योंकि जो उसकी बिलोंगिंग्स थी मतलब वो मिसेस डॉर्लिंग के पास थी, और नैरेटर को उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं था, क्योंकि उसको डर था कि वो डेड मदर से बिलोंग करती हैं और उन चीज़ों को नहीं देखे, क्योंकि देखेंगी तो वही पुराना पेन और वो सब याद आएंगी। जो मिसेस डी डार्लिंग के घर में बॉक्सेस में, कबोर्ड्स में पता नहीं कैसे रखा हो। और नैरेटर को ये भी डर था कि जब पुरानी यादों में खो जाएगी तो वो नॉस्टैल्जिक हो सकती है। लेकिन धीरे धीरे जब नैरेटर की लाइफ नॉर्मल हुई तो एक दिन वो क्यूरियस हुई कि चलो अपनी जो पजेशंस की चीज़ें हैं मिसेस डॉर्लिंग के घर, उनको ले आते हैं। अब पहली विजिट तो उसकी बेकार हुई, तो उसने, उसे कोई रिजल्ट नहीं मिला, तो उसने इस बार प्लान किया कि इस बार वो कंफर्म बात करेगी इन चीज़ों को। दूसरी बार जब जाने का डिसाइड किया तो इस बार पंद्रह साल की लड़की ने दरवाज़ा खोला। एक्चुअली मिसेस डॉर्लिंग, उसने पत, उससे लड़की से पूछा तो पता चला कि मिसेस डॉर्लिंग घर से बाहर हैं। इस वजह से नैरेटर है उस लड़की को फॉलो करके उसके पीछे चलते हैं घर के अंदर। और उन्होंने देखा चलते ही समय कि ओल्ड फैशन एक आयरन कैंडल होल्डर रखा हुआ है, शायद जिसको उन लोगों ने कभी यूज़ नहीं किया था। लिविंग रूम में गए तो नैरेटर शॉक थी, क्योंकि उसने ओल्ड बिलोंगिंग्स के बीच में खुद को पाया और वो सब देख के उसे बहुत अजीब लगा। अजीब इसलिए लगा कि जो उसकी डियर चीज़ें थी, मतलब बहुत ही बिलोंगिंग्स क्लोज थी, वो यहाँ पर बहुत ही स्ट्रेंज सराउंडिंग्स में बहुत ही गलत तरीके से रखी थी, टेस्टलेस मैनर में रखी थी, जिससे उसका मन अपसेट हो गया, उसको बहुत बुरा लगा ये सब देख के। फिर क्या करती है वो, ऑब्जर्व करती है डॉर्लिंग की डॉटर को। बिल्कुल उसकी डॉटर मिसेस डॉर्लिंग के जैसी थी, उसके भी ब्रॉड बैक थे, बिल्कुल सेम टू सेम लग रहा था। लेकिन मिसेस डॉर्लिंग ने अपनी लड़की को शायद सामान के बारे में नहीं बताया था। तभी जब वो लड़की टी कप रख रही थी जिसमें टी सर्व कर सके, उनको पूछती भी है नैरेटर से कि आप चाय पियोगे, वो अपनी माँ के लिए चाय बना रही थी और वो वाइट टी पॉट से टी पोर कर रही थी जिसका ग्री गोल्ड बॉर्डर है, जिसके लिड पर बॉक्स में से कुछ, और फिर साथ में स्पून भी लेती है। बात यह थी कि ये पूरी जो क्रॉकरी है, कटलरी है, नैरेटर की फैमिली से बिलोंग करती थी, पर ये लड़की को ये बातें पता नहीं थी कि वो जो एंटीक प्लेट्स में डिनर का, यही वजह थी कि एक बार एंटीक प्लेट्स में डिनर की बात वो लड़की उस पर एक जोक मारते हुए कहती है। नैरेटर को अचानक एक टेबल क्लॉथ दिखता है, क्योंकि वो भी उसका था, उस पर एक बर्न मार्क उसको मिला और नैरेटर जो है इनडायरेक्टली उस लड़की को हिंट देती है कि उसके कमरे की बहुत सारी चीज़ें मिस्ड हैं, उसकी चीज़ें जो और शायद ओरिजिनल प्लेस से या तो वो मिसिंग हुई हैं या उन्हें कोई ले गया है। इसके साथ वो और भी चीज़ों को याद रखती है, सिल्वर कटलरी खास करके। नैरेटर को याद है कि उस समय वो अपने, जब उसकी माँ जिंदा थी और उस समय नैरेटर अपने घर पे थी, शायद बीमार थी, उस वजह से तो उसकी माँ ने उससे कहा कि ये सिल्वर कटलरी पर पॉलिश कर दो। अब नैरेटर बोर हो रही थी तो उसने ये कर दिया। यह सुन के वो बहुत सरप्राइज हुई कि वो जो यूज़ कर रहे थे वो सिल्वर की बनी हुई थी, वो लड़की डार्लिंग की लड़की को। और मिसेस डार्लिंग की डॉटर, क्यों, क्योंकि उसने तो ये कहा कि वो तो यूज़ करते हैं वो भी एवरीडे ईटिंग के लिए। अब ये सब तरीके की जब चीज़ें नैरेटर को, नैरेटर सुनती है तो उसको बड़ा हर्ट होता है उसकी चीज़ों के साथ। फिर क्या करती है वो फाइनल डिसीजन लेती है। नैरेटर ने डिसाइड किया कि अब वो वहाँ ज़्यादा देर तक नहीं रुक सकती। उसको पता नहीं क्यों जो उसकी बिलोंगिंग्स थी उससे बिल्कुल इंटरेस्ट चला गया था। और तब उसको ख्याल आया कि एड्रेस तो सही है लेकिन नैरेटर अब इसको याद नहीं करना चाहती, मतलब अब इस एड्रेस पे वो कभी आना नहीं चाहती है। उसे फील हुआ कि ऑब्जेक्ट्स जो हैं, जो, जो सभी चीज़ें हैं उसकी मेमोरी के साथ जुड़ी हुई हैं, लेकिन अब उसके लिए वो चीज़ें एग्जिस्ट नहीं करती, क्योंकि जो उसकी, आ, बिलोंगिंग जो इतनी डियर वन थी वो यहाँ इतने ख़राब मैनर में रखी हुई हैं। वो चीज़ देख के उसको बहुत बुरा लगा। मतलब उन चीज़ों ने अब अपनी वैल्यू खो दी थी। और, अ, वो खुद ही डिसाइड करती है कि अब उसका, अ, जो प्रेजेंट, अ, जो घर है उसका वो छोटा है, इतनी सारी चीज़ों को वो नहीं रख सकती है। और फिर फाइनली वो डिसाइड करती है कि उसकी ट्रेन का टाइम हो गया है और वहाँ से चली जाती है। वो अपनी सारी जो चीज़ें हैं, बिलोंगिंग्स हैं, फैमिली की बिलोंगिंग्स हैं, उन सबको पीछे छोड़ते हुए कि अब वो इन चीज़ों से कोई मतलब नहीं रखेगी और अपने प्रेजेंट के साथ जिएगी। तो इस तरह से नैरेटर जिन अपनी बिलोंगिंग्स को लेने आई थी उनको छोड़ देती है, क्योंकि जो उसका पास्ट जो मेमोरी है उनको और वो ज़्यादा साथ नहीं रखना चाहती। तो ये है स्टोरी, अ, एड्रेस की। I hope आपको ये स्टोरी पसंद आई होगी। अगर कोई डाउट है, कोई कमेंट है तो आप मुझे, आ, कोई भी दिक्कत है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। Thanks for watching this video. Thank you so much.